Hi students, my name is Faiz Shakir. Welcome to second lesson of geography, physical features of India. बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग द पेनिनसुलर प्लेटू को डिस्कस करने जा रहे हैं। बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको द पेनिनसुलर प्लेटू अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि द पेनिनसुलर प्लेटू आखिर है क्या। कहता है the peninsular plateau is a table land. कहता है कि पेनिनसुलर प्लेटू जो है वह एक पठार है, एक हाई लैंड है। Composed of the old crystalline igneous and metamorphic rocks. और कहता है क्या कि ये जो पेनिनसुलर प्लेटू है यह ओल्ड क्रिस्टलाइन इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक्स से बना है। तो स्टार्टिंग का लाइन जो है इसमें कह रहा है कि पेनिनसुलर प्लेटू एक टेबल लैंड है, एक पठार है, हाई लैंड है, जो कि ओल्ड क्रिस्टलाइन इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक्स से मिलकर बना है। It was formed due to the breaking and drifting of the Gondwana land. अगर आपको याद हो तो मैंने आपको टेक्टोनिक प्लेट्स के बारे में बताया था, फिर मैंने आपको गोंडवाना लैंड के बारे में बताया था। तो कहता है क्या कि पेनिनसुलर प्लेटू जो है वह कैसे बना, तो कह रहा है कि वह जो है गोंडवाना लैंड के ब्रेकिंग और ड्रिफ्टिंग की वजह से बना है। फिर कहता है one of the distinct features of the peninsular plateau is the black soil area known as Deccan trap. कहता है कि पेनिनसुलर प्लेटू की एक ख़ास विशेषता है। विशेषता क्या है? विशेषता ये है कि इस एरिया में जो ब्लैक सॉइल पाया जाता है उसको हम लोग दक्कन ट्रैप कहते हैं। तो अभी तक हमने ये पढ़ा कि पेनिनसुलर प्लेटू एक हाई लैंड है, एक पठार है, जो कि ओल्ड क्रिस्टलाइन इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक्स से बना है। और कहता है कि ये कैसे बना है, तो गोंडवाना लैंड के ब्रेकिंग और ड्रिफ्टिंग की वजह से बना है। गोंडवाना लैंड के बारे में मैंने पूरा एक वीडियो बनाया था, तो अगर आपको गोंडवाना लैंड नहीं पता है तो आप उस वीडियो को जाकर देखिए, आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। तो कहता है कि अब पेनिनसुलर प्लेटू जो है वह गोंडवाना लैंड के ब्रेकिंग और ड्रिफ्टिंग की वजह से बना है। और पेनिनसुलर प्लेटू की एक ख़ास बात यह है कि इस एरिया में ब्लैक सॉइल जो पाया जाता है, मतलब पेनिनसुलर प्लेटू में वैसा एरिया जहाँ पर ब्लैक सॉइल पाया जाता है उसको हम लोग दक्कन ट्रैप कहते हैं। अब आगे कह रहा है this plateau consists of two divisions, यानी कहने का मतलब कि पेनिनसुलर प्लेटूज के दो हिस्से हैं, उसको आप दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट है द सेंट्रल हाईलैंड्स और दूसरा है द दक्कन प्लेटू। सबसे पहले हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि सेंट्रल हाईलैंड्स क्या है। कहता है the part of the peninsular plateau lying to the north of the Narmada river. कहता है क्या कि पेनिनसुलर प्लेटू का वैसा हिस्सा जो नर्मदा रिवर के नॉर्थ में पाया जाता है, ठीक है, उसको जो है हम सेंट्रल हाईलैंड्स कहते हैं। Covering a major area of the Malwa plateau. कहता है कि मालवा प्लेटू का जो है आप देखिएगा कि बहुत बड़ा हिस्सा जो है वह सेंट्रल हाईलैंड्स के अंदर आता है। तो सेंट्रल हाईलैंड्स का मतलब क्या हुआ? तो कहता है कि नर्मदा रिवर के नॉर्थ में जो पेनिनसुलर प्लेटू है वह सेंट्रल हाईलैंड्स कहलाता है। आप इसमें देखेंगे कि मालवा प्लेटू का मैक्सिमम हिस्सा जो है वह सेंट्रल हाईलैंड्स के अंदर ही आता है। कहता है द ईस्टवार्ड एक्सटेंशंस, एक्सटेंशंस का मतलब होता है विस्तार, of this plateau are locally known as the Bundelkhand and Baghelkhand. कहता है कि अगर आप इस प्लेटू के ईस्ट की तरफ अगर आप बढ़ें तो ये प्लेटू जो है लोकल जबान में लोग जो है रीजनल लैंग्वेज में इसको बुंदेलखंड और बघेलखंड के नाम से जानते हैं। तो उम्मीद है कि आपको सेंट्रल हाईलैंड्स जो है वह समझ में आ गया होगा। अब हम लोग द दक्कन प्लेटू को डिस्कस करेंगे। कहता है it is a triangular land mass. कहता है कि ये जो है ट्रायंगुलर लैंड मास है, मतलब ट्रायंगल के शेप का बना हुआ है। अगर आप मैप देखें एनसीईआरटी में दिया हुआ है तो आपको वहाँ पर समझ में आएगा। वहाँ पर बताया हुआ है कि सेंट्रल हाईलैंड्स किसको कहते हैं, दक्कन प्लेटू किसको कहते हैं। बजाबते आप देखिएगा कि उसमें फिगर बना हुआ है। तो अगर आप मैप को देखें तो वहाँ पर आपको बात समझ में आ जाएगी। तो कहता है क्या कि it is a triangular land mass. कहता है कि ये जो है ट्रायंगुलर लैंड मास है that lies to the south of the river Narmada, जो कि नर्मदा नदी के साउथ में पाया जाता है। देखिए नर्मदा रिवर के जो नॉर्थ में पाया जाता है पेनिनसुलर प्लेटू, उसको हम सेंट्रल हाईलैंड्स कहते हैं, और नर्मदा रिवर के साउथ में जो पेनिनसुलर प्लेटू पाया जाता है उसको हम दक्कन प्लेटू कहते हैं। अब बात समझ में आ गई? एक बार आप एनसीईआरटी का मैप देखिए, आपको बात और अच्छे तरीके से समझ में आएगी। An extension of the plateau is also visible in the north east. कहता है कि आप देखेंगे कि प्लेटू के नॉर्थ ईस्ट में भी जो है आपको दक्कन प्लेटू मिलेगा, which is known as the Meghalaya Karbi Anglong plateau and North Cachar hills. तो कहता है कि आप देखिएगा कि जो दक्कन प्लेटू का जो नॉर्थ ईस्ट एक्सटेंशन जो है उसको जो है किस नाम से जाना जाता है, तो मेघालय करबी आंगलोंग प्लेटू और नॉर्थ काचार हिल्स के नाम से इसको आ, जाना जाता है। तो आज के इस वीडियो में आ, हमने पढ़ा कि पेनिनसुलर प्लेटू है क्या। तो मैंने आपको बताया कि पेनिनसुलर प्लेटू जो है वह एक हाईलैंड है, एक पठार है, जो कि ओल्ड क्रिस्टलाइन इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक से मिलकर बना हुआ है। गोंडवाना लैंड के ब्रेकिंग और ड्रिफ्टिंग की वजह से ये बना है। और पेनिनसुलर प्लेटू में जो ब्लैक सॉइल एरिया पाया जाता है उसको दक्कन ट्रैप कहते हैं। फिर मैंने आपको बताया कि पेनिनसुलर प्लेटू को आप दो हिस्सों में बांट सकते हैं, एक को हम द सेंट्रल हाईलैंड्स कहते हैं, दूसरे को हम द दक्कन प्लेटू कहते हैं। कहता है क्या नर्मदा रिवर के जो नॉर्थ वाला हिस्सा जो है उसको जो है हम, मतलब नर्मदा रिवर के ऊपर जो नॉर्थ वाला जो पेनिनसुलर प्लेटू है उसको हम द सेंट्रल हाईलैंड्स कहते हैं। मालवा प्लेटू का मैक्सिमम हिस्सा जो है वह सेंट्रल हाईलैंड्स के अंदर ही आता है और इसका जो ईस्टवर्ड एक्सटेंशन है उसको हम लोकल जबान में जो है बुंदेलखंड या बघेलखंड के नाम से जानते हैं। फिर मैंने आपको बताया दक्कन प्लेटू के बारे में। कहता है कि ये एक ट्रायंगुलर लैंड मास है जो कि नर्मदा रिवर के साउथ में पाया जाता है। आप मैप देखें एनसीईआरटी का, वहाँ पर क्लियर होगा। और कहता है क्या कि इसका एक्सटेंशन जो है वो आपको नॉर्थ ईस्ट में भी दिखाई देगा और नॉर्थ ईस्ट में इसको जो है मेघालय, करबी एंगलोंग प्लेटू वगैरह के नाम से इसको जानते हैं। तो हमने आज पढ़ा कि पेनिनसुलर प्लेटू है, पेनिनसुलर प्लेटू है क्या। फिर मैंने आपको बताया कि पेनिनसुलर प्लेटू को कितने हिस्सों में डिवाइड किया जा सकता है। तो उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, यूजफुल लगा होगा, समझ में आया होगा। देखिए, ये जो है वीडियो आपको उसी वक्त समझ में आएगा जब आपने एट्थ क्लास में ज्योग्राफी जो है वो अच्छे तरीके से पढ़ा होगा। अगर आप एट्थ क्लास में अगर आपने अच्छे तरीके से ज्योग्राफी नहीं पढ़ा होगा, जैसे अगर आपको ड्रिफ्टिंग नहीं पता होगा, आपको मेटामॉर्फिक रॉक्स नहीं पता होगा, आपको ओल्ड क्रिस्टलाइन इग्नियस रॉक्स वगैरह की जानकारी नहीं होगी, तो फिर जो है आपको थोड़ी सी समझने में दिक्कत होगी। तो आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। आप जो है एन सी ई आर टी के बुक को लाइन बाय लाइन पढ़ें, आपको आपकी ये प्रॉब्लम जो है वह दूर हो जाएगी। अगले वीडियो में हम लोग इसी लेसन को कंटिन्यू करेंगे। तब तक आप अपना ख्याल रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। That's all, thank you. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।